नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप लोग स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। हाजिर हूँ मैं man eating leopard of Punanai के पार्ट टू के साथ। दोस्तों, पहले पार्ट में हमने जाना था कि कैसे इस लेपर्ड ने पुननई के इलाके में कई लोगों को मार दिया था, क्योंकि वहाँ पर कोई हंटर था नहीं लोकल में, और वहाँ के जितने भी लोग जिनके पास फायर आर्म्स थे आसपास में, उन लोगों में कोई उत्सुकता नहीं थी कि वो इस मैन ईटर को मारें, या उनके पास इसका एक्सपीरियंस नहीं था। तो वहाँ के गवर्नमेंट एजेंट ने आगर को वहाँ बुलाया, जिन्होंने इस लेपर्ड को मारने के लिए सीरियस कोशिश की। पहले दफ़ा वो आए, वो गए मैन ईटर की खोज में और कई दिन वहाँ घूमते रहे, रात को दिन को, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली। और इस प्रोसेस में उन्होंने कुछ निर्दोष लेपर्ड्स की फैमिली को भी मार दिया, जिसका खुद उन्हें अफसोस था। उसके बाद वो थक हार के वापस चले गए और उनका इसमें इंटरेस्ट भी ख़त्म हो गया। लेकिन इसी बीच उनको दोबारा इनवाइट किया गया वहाँ पर एक रोग एलिफेंट को मारने के लिए। जब उन्हें यह इन्फॉर्मेशन मिली रोग एलिफेंट के बारे में, उसी समय उनको इस लेपर्ड के किल के बारे में भी पता चला। यहाँ पर मनिक्कम नाम के एक व्यक्ति को, जो कि रेलवे में एक एम्प्लॉई था, उसे मार दिया था। तो उस समय आगर ने डिसाइड किया कि वो रोग एलिफेंट के बजाय इस लेपर्ड को मारने के लिए जाएंगे। तो एल्टन डॉफ, जो कि वहाँ पर रेलवे इंस्पेक्टर थे, उनके साथ और अपने ड्राइवर के साथ वो उस जगह पे गए जहाँ पर मनिक्कम को खींच के लेपर्ड लेके गया था। ड्रैग मार्क का फॉलो करते हुए गए। वहाँ पर उन्होंने देखा कि जो आ, उनका उसका विक्टिम है मनिक्कम, उसका एक पैर खाया हुआ था और उसके अलावा उसके बॉडी के कुछ पार्ट बचे हुए थे, जिनमें काफ़ी कुछ मांस बचा था, और उन्हें उम्मीद थी कि इसको खाने के लिए लेपर्ड ज़रूर वापस आएगा। लिहाजा वो जाने लगे कार में अपनी, वो अपनी कार लेके आए थे जिसमें उनका सामान रखा हुआ था, कॉफ़ी वगैरह जो उनको रात के लिए चाहिए होता था, वो लाने के लिए जब वो जा रहे थे तो उसी समय उनके ड्राइवर ने देखा उस तरफ जहाँ ह्यूमन की लाश पड़ी हुई थी, तो उससे वहाँ लेपर्ड दिखाई दिया। उसने आगर को बताया, आगर ने उस तरफ देखा और साथ साथ ही उन्होंने अपनी राइफल से फायर भी किया। जो ही उन्होंने फायर किया, लेपर्ड उछल के चला गया वहाँ से, और वो कन्विंस थे इस बात से कि गोली तो उन्होंने चला दी लेकिन लेपर्ड को लगी नहीं, मिस हो गया। उसके बाद वो फिर उस तरफ जाने लगे, लेकिन क्योंकि वो जंगल में रहे थे, जंगल में रहने वाले जो लोग हैं उनमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी सिक्स्थ सेंस बहुत काम करती है, ख़ासतौर से हंटर, क्योंकि वो जंगल की हर एक छोटी बड़ी चीज़ को नोटिस करना सीखते हैं, जिसकी वजह से उनकी सिक्स्थ सेंस डेवलप हो जाती है। और दूसरी तरफ और लोग होते हैं जंगल के, जैसे बायरा थे एंडरसन के साथ। बायरा की पूरी ज़िंदगी जंगल में बीती थी, स्कूल कॉलेज कभी जाने का मौका मिला नहीं, लेकिन उनका स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी उसी वही जंगल था और उस जंगल में उन्होंने छोटी से छोटी चीज़ों का महत्व समझा था और छोटी से छोटी चीज़ों की जो मीनिंग होती है उसको वो डिटेल में एक्सप्लेन कर सकते थे। जैसा कि कई बार हमने स्टोरीज़ में डिस्कस किया है, जब एंडरसन के साथ बायरा जाता था तो वो सूंघ के बता देता था टाइगर किस तरफ है, और हाथी के लिए जाता था सूंघ के बता देता था कि हाथी कहाँ पर है। यानी कि उसकी जो सेंस ऑफ स्मेल था वो जंगल में रहकर काफ़ी डेवलप हो चुका था, जबकि इंसान का सेंस ऑफ स्मेल बहुत कमज़ोर होता है। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर आगर जो कि मैनीटर को मारने के लिए आए हुए थे और मैनीटर देखा था उन्होंने अभी कुछ ही समय पहले, अब अंधेरा होने लगा था और जो उन्हें लग रहा था सर्कमस्टांसेस के बेसिस पर या उनकी सिक्स्थ सेंस जो उन्हें कह रही थी, वो कह रही थी कि उन्हें यहाँ पर नहीं रुकना चाहिए। एक डर का भाव उनके मन में बैठ गया था। हालांकि उनका मचान तैयार था, मचान में रखने के लिए या रात को बैठने के लिए उनके पास और सामान नहीं था जो भी ज़रूरी था, लेकिन समहाउ उनके मन में एक डर बैठ गया था। उनकी सिक्स्थ सेंस उनसे कह रही थी कि यहाँ से उन्हें चला जाना चाहिए, यहाँ अगर वो रहेंगे तो उनके लिए खतरा हो सकता है या उनके साथ जो लोग आए हैं उनके लिए खतरा हो सकता है। तो ये वही बात है जो जंगल में रहने वाले लोग हैं, जो छोटी छोटी चीज़ों को समझते हैं या उन्हें छोटी छोटी चीज़ सेंस हो जाती है और कई बार उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाते हैं अपने शब्दों में, लेकिन महसूस करते हैं। तो आगर ने उस समय अपने साथियों से कहा, जो भी उनके साथ थे, उनसे कहा ज़ोर ज़ोर से आप शोर करो। शोर करने का उद्देश्य ये था कि एक तो जो लेपर्ड है उसको दूर रखेंगे, दूसरा शोर करने से उनका कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ेगा, क्योंकि वो डरे हुए थे बहुत। लिहाजा इस तरह वो शोर मचाते हुए वापस आ गए उस जगह से और उन्होंने उस लाश को छोड़ दिया, यह सोच कर छोड़ा कि कल फिर आएंगे और आज अगर यहाँ पर रहें तो शायद ज़िंदा ना रहें।
रात को वापस तो आ गए, लेकिन नींद नहीं आनी थी, एक उतावलापन था, एक एंजाइटी थी, कल जाके देखना है कि लेपर्ड ने क्या किया है उस बचे हुए पोर्शन के साथ। तो रात उनकी इसी इंतज़ार में गुजरी कि कब सुबह हो और कब वो वहाँ जाएं। और जैसी सुबह हुई वो अपने साथियों के साथ उस जगह पहुँचे जहाँ वो कल आए थे और मचान बनाया था। वहाँ उन्होंने देखा कि मणिक्कम की लाश वहाँ से गायब थी, यानी कि लेपर्ड आ गया था और वो उसे लेके गया था। कल जब वो आए थे यहाँ पे, जब उन्होंने लेपर्ड पे फायर किया था, उसके बाद भी वो कन्विंस थे इस बात से कि उनके फायर के बावजूद भी लेपर्ड ज़्यादा दूर नहीं गया है, वो कहीं आसपास ही है और आसपास से उन्हें देख रहा है। शायद यही वजह थी जिसकी वजह से उनके दिमाग में डर भर गया था। तो अब जब वो वहाँ पहुँचे, लेपर्ड उस बचे हुए पोर्शन को लेकर चला गया था, तो उन्होंने चारों तरफ देखा कि कहीं उन्हें ड्रैग मार्क मिले। कुछ दूर कुछ देर ढूंढने पर उन्हें ड्रैग मार्क मिल गए और उन्होंने उसे फॉलो करना शुरू किया। इस प्रकार वो फॉलो करते हुए कुछ आगे पहुँचे। वहाँ उन्होंने देखा कि जो बॉडी का पोर्शन कल बचा हुआ था उससे ज़्यादातर उसने खा लिया, लेकिन अभी भी उसकी खोपड़ी बची हुई है और उसके अलावा कुछ थोड़ा बहुत मांस वहाँ पर बचा हुआ है। लेकिन समहाउ उन्हें ये फील हो रहा था, हालांकि मांस बहुत कम बचा है, लेकिन लेपर्ड शायद फिर से इस पर वापस आएगा। इस बात से अगर कन्विंस थे, लिहाजा उन्होंने अपने साथियों से कहा कि वो फटाफट पास में एक मचान तैयार करें। पास के पेड़ में जल्दी से एक मचान तैयार किया गया और इस दफ़ा चूँकि दिन था तो दिन में नेचुरली डर कम लगता है, तो मैं आगर ने निश्चय किया कि वो अभी मचान में बैठेंगे और अपने ड्राइवर जिसका नाम मैंगर था वो और और साथियों को उन्होंने भेज दिया वापस अपनी गाड़ी में और उनसे कहा कि वो ज़रूरत के सामान उनके लिए लेके आए। हो सकता है पूरे दिन भर उन्हें बैठना पड़े और दिन में लेपर्ड नहीं आया तो हो सकता है जो आने वाली रात है उस रात को भी उन्हें यहाँ इंतज़ार करना पड़े। उसी हिसाब से वो लोग चाय, कॉफ़ी और कुछ खाने की चीज़ें लेके लेने के लिए गाड़ी में गए। अब आखिर अकेले थे, लेकिन चारों तरफ सुनसानी हो गई थी। हालांकि दिन था, लेकिन फिर भी उन्हें एक अजीब सी खामोशी अपने चारों तरफ लग रही थी। जंगल में जब कोई व्यक्ति जाता है तो आमतौर पे उसके पास समय की कमी रहती है, क्योंकि वो कम से कम समय में ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को एक्सप्लोर करना पड़ता है, कर, करना चाहता है, चाहे वो पेड़ पौधे हों, जंगल हों।
और यहाँ पर आगर को लग रहा था कि उनके पास उनके पास समय जो है बहुत ज़्यादा है, क्योंकि समय गुजर नहीं रहा था, हर पल उन्हें भारी लग रहा था, जबकि वो जंगल में कई बार रहे थे, लेकिन इस दफ़ा वो बहुत बेचैन थे। उन्हें इस बात का आभास था कि जब तक ये लोग सामान लेके आएंगे तब तक करीब दो घंटे बीत जाएंगे, यानी कि इन लोगों को सामान लाने में कम से कम दो घंटे लगेंगे। अब उन्हें ये लग रहा था कि कैसे वो दो घंटा यहाँ बिताएंगे। वो चौकन्ने थे, अपने आँख कान खुले थे उनके, हर छोटी से छोटी आवाज़ सुन के उसका मतलब समझ रहे थे और हर छोटी छोटी चीज़ को देख के देखना चाह रहे थे। और इसी प्रयास में वो उनके नज़रों के सामने जितनी एरिया थी उसे बहुत बारीकी से स्कैन कर रहे थे और उनकी इंद्रियां अंदर से वो इतने ज़्यादा घबराए हुए कहिए या ज़रूरत से ज़्यादा चौकन्ने थे, पेड़ से अगर कोई चिड़िया उठ जाती थी तो वो डर जाते थे, उछल जाते थे कि ये क्या हुआ। उनके अंदर इस कदर डर भर रहा था कि उन्हें लगने लगा कि उनकी पीठ में ये क्या चीज़ जा रही है गर्दन से नीचे। बहुत दूर सोचने के बाद उन्हें रियलाइज़ हुआ कि कोई ख़तरनाक चीज़ नहीं है, बल्कि खुद उनके पसीने की बूंद है जो उनके सर से निकल के उनके पीठ में ट्रेवल कर रही है। और इसके बाद वो देखते हैं कि सामने पेड़ के नीचे अचानक एक पैच दिखाई दिया उन्हें, लाल रंग का, जो अभी तक था नहीं। लाल रंग का नहीं बल्कि यूँ कहिए सोने के रंग का, सुनहरे रंग का, जो अभी तक था नहीं, अचानक कहाँ से आया। उन्होंने अपनी राइफल में अपनी ग्रिप तेज टाइट कर ली और अपनी आंखों को स्ट्रेन करके उस तरफ देखने लगे कि ये जो धब्बा उन्हें दिखाई दे रहा है हो सकता है लेपर्ड की बॉडी का हो। बहुत गौर से उन्होंने देखा, उन्होंने पाया कि ये कुछ नहीं है बल्कि सूरज की रोशनी पत्तों से छिन के नीचे पड़ रही है और ज़मीन में वो सूरज की रोशनी दिखाई दे रही। कुछ देर पहले तक नहीं था क्योंकि तब सूरज दूसरी जगह पर था। अब ज्यों ज्यों समय पास हो रहा था सूरज भी अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है, तो ज़मीन में उसकी रोशनी पड़ रही है, वो भी अलग अलग डायरेक्शन से पड़ रही है। इस तरह वो ऑब्जर्व करते हुए कुछ देर बाद उन्होंने देखा कि अचानक उनके जो जहाँ पर बॉडी पड़ी हुई थी, इस व्यक्ति का सिर पड़ा हुआ था, वहाँ पर कुछ सुनहरी चीज़ उन्हें दिखाई दी और इसे देख के वो एकदम झटके से उछल पड़े।
उनका उछलना इतना था कि उनकी मूवमेंट उस जानवर को भी दिखाई दी। वो जानवर एक नेवला था जिसने इनका मूवमेंट देखा और उससे वो घबरा गया और वहाँ से भाग गया। यानी कि इसी तरह की तरह तरह के ख्याल उनके दिमाग में आ रहे थे। यह हमारे साथ भी होता है, जब दिमाग, मन, मस्तिष्क हमारा किसी किसी पर्टिकुलर आशंका में डूबा होता है तो हर जगह हमें वही दिखाई देता है। तो वही उनके साथ भी हो रहा था अभी। तो इसी तरह वो झिझक रहे थे, डर रहे थे, आशंकित हो रहे थे। तो दो घंटे उनके बीत गए। फाइनली उनके लोग वहाँ पहुँच गए उनका सामान लेके, और उनके साथ जब तक वो वहाँ पर थे तो इन्होंने कुछ नाश्ता पानी किया और उसके बाद अपने ड्राइवर मैंगर के साथ ये मचान पर बैठ गए और बाकी सब लोग वापस चले गए। दोनों ने अपनी पोजीशन ले ली और दोनों अपने ढंग से चौकन्ने थे। दोनों ने निर्णय लिया था कि एक व्यक्ति दाहिनी तरफ देखेगा, दाहिनी तरफ की एरिया को स्कैन करेगा और दूसरा बाईं तरफ की एरिया को देखेगा। तो इस प्रकार अब अगर के साथ मैंगर भी था, तो जाहिर था उनका जो जिस ढंग से वो पहले डरे हुए थे अब नहीं डरे थे, और हालांकि बात कुछ नहीं कर रहे थे क्योंकि उन्हें इस बात का ध्यान रखना था कि किसी भी तरह की आवाज़ उस जगह से नहीं उठे जहां वो बैठे हैं, या किसी भी तरह का मूवमेंट वहां पर न हो, क्योंकि जब भी कोई टाइगर या लेपर्ड अपने शिकार पर वापस आता है तो बहुत ज़्यादा चौकन्ना होता है। वो एक छोटी सी छोटी सी चीज़ को भी नोटिस करता है। कहीं पर अगर कोई टहनी टूटी है तो वो भी उसकी नोटिस में आता है, कहीं कोई नया स्ट्रक्चर खड़ा हुआ है तो वो भी उसकी नोटिस में आता है। लिहाजा जब इस तरह की स्थिति में कोई हंटर बैठता है तो उसे बहुत ही सावधान रहना पड़ता है। तो वही चीज़ अगर फॉलो कर रहे थे, वो बहुत कॉशियस थे और नहीं चाहते थे कि उनकी तरफ से किसी भी तरह का कोई हरकत हो जिससे मैनीटर को ये पता चल जाए। बहरहाल वो इसी प्रकार इंतज़ार करते रहे, समय बीतता गया। अचानक उन्होंने देखा अगर ने कि सामने उन्हें कोई एक धब्बे से दिखाई दे रहे जो उनके साथ पहले हो रहा था। तो उन्हें इस बात के लिए इंश्योर करना था कि पहली वाली हरकतें ना हो, लेकिन इस बार उन्होंने गौर से देखा तो उन्हें क्लियरली मैनीटर दिखाई दिया। वो उस मरे हुए व्यक्ति से कुछ ही दूरी पर था और अपने हॉन्चेज पर बैठा हुआ था और गौर से उस रिमेन्स को देख रहा था जो बचे हुए थे वहाँ पे।
आगर ने अपनी राइफल ली। वो कहते हैं कि राइफल का टच इतना बढ़िया, इतना अच्छा कभी नहीं लगा जितना अभी लग रहा था। और बहुत केयरफुली अपने कंधे से उन्होंने राइफल लगाई जो कि फोर सेवन जीरो थी और फायर कर दिया। राइफल की आवाज़ हुई, धमाका हुआ धड़ाम से, और इससे पहले कि मैनीटर ज़मीन में गिरता, ज़मीन को छूता, शायद उससे पहले वो मर चुका था, क्योंकि इतने सटीक निशाना उस पर लगा था, उसके हार्ट पे, गिर गया और मर गया। उसके बाद हिला नहीं। कुछ देर तक पेड़ पर इंतज़ार करते रहे आगर और मैंगर। जब उन्हें ये श्योर हो गया कि अब मैनीटर मर चुका है, तब दोनों नीचे उतरे। उन्होंने उसे मेजर किया। वो बहुत बड़े साइज़ का नहीं था, छः फीट तीन इंच का लंबा था, नाक से लेकर टेल तक, यानी कि एक छोटे साइज़ का ही लेपर्ड था, बड़े साइज़ का नहीं था। लेकिन जिस हिसाब का आतंक वहाँ उसने पहले वहाँ पर मचाया था, तो उनके दिलो दिमाग पर यह बैठा था कि ये काफ़ी बड़े साइज़ का लेपर्ड होगा, लेकिन ऐसा था नहीं। उसके बाद उन्होंने उसकी बॉडी का निरीक्षण किया, मुआयना किया। उसके पंजे बिल्कुल स्वस्थ कंडीशन में थे, दांत उसके बिल्कुल सही थे, और बाद में स्किन उसे किया गया तो वहाँ बॉडी में भी कहीं उसके कोई पैलेट या इस तरह की चीज़ नहीं मिली। तब पोस्टमार्टम किया गया तो उसके पेट में इंसान के बाल और नाखून निकले, जिससे साबित हुआ कि वो मैनीटर ही था। लेकिन जहाँ तक मैनीटर बनने का कारण था, उसमें ऐसा कोई कारण नहीं दिखा जिससे वो मैनीटर बन सकता हो। यानी कि जो प्राइमरी रीज़न होते हैं मैनीटर बनने के, एक तो इंजरी होती है और दूसरा होता है एज। एज के हिसाब से वो बूढ़ा नहीं था और बॉडी में कोई उसकी इंजरी नहीं थी, कैनाइन टीथ भी उसके परफेक्ट थे और पंजे भी परफेक्ट, लेकिन फिर भी वो मैनीटर बन गया था। इसके अलावा एक और मैनीटर का जिक्र करते हैं श्रीलंका में अगर, वो था पोट्टाना मैनीटर। इस मैनीटर ने भी एक पर्टिकुलर रोड पर, जो कि एक पिलग्रिमेज रोड थी जिसमें साल में एक बार तीर्थयात्री जाते थे, वहाँ पर उसने तीर्थयात्रियों को मारा था। उसके अलावा कोई उसके द्वारा ह्यूमन किल रिपोर्टेड नहीं था। और जब तीर्थयात्रियों ने इस चीज़ को समझ लिया कि इस इलाके में एक मैनीटर एक्टिव है, और उन्होंने प्रिकॉशंस लेने शुरू किए, यानी कि जब वो ग्रुप में चलने लगे और जहाँ वो रहते थे पहले, जहाँ पर मारे जाते थे, वो जगह को छोड़ के उन्होंने एक सेफ जगह पे अपना अपना रात बिताने के लिए जगह बनाई। तो उसके बाद कोई भी ह्यूमन किल इस पोट्टाना मैनीटर ने नहीं मारा या इसके द्वारा किसी भी इंसान के मारे जाने की कोई खबर थी नहीं। अब पोट्टाना मैनीटर तो मारा नहीं गया था, तो उसकी बॉडी को देखा नहीं जा सकता था। इसे देखा गया था पुननई मैनीटर को। टाइगर या किसी लेपर्ड के मैनीटर बनने के जो कारण बताए थे the great jim Corbett ने, वो दस में से नौ कारण बताए थे इंजरी, और एक कारण बताया था ओल्ड एज। लेकिन उसके अलावा भी कॉर्बेट ने अपनी किताब में एक जगह यह मेंशन किया हुआ है कि जिस समय इस इलाके में कोलेरा फैला था, हैजा फैला था, तो बहुत बड़ी तादाद में लोग मर गए थे। तो उस समय लोगों ने शमशान घाट इतने लोगों को कौन ले जाता, और दूर भी थे नदियाँ जलाने के लिए, तो कई लोगों ने लोगों को जंगल में उनकी बॉडी को छोड़ दिया था। शायद तब किसी भूखे लेपर्ड को या भूखे टाइगर को इंसान के बॉडी मिल गई और वो एक्सट्रीम भूखा था, तो उसने उसे खा लिया। तब उसे ये पता चला कि हाँ, इंसान ये एक खाने वाली चीज़ होती, क्योंकि आमतौर पे उसे इंसान उसका नेचुरल फूड नहीं है और इंसान से वो डरता भी है। लेकिन तब उसके दिमाग में एक बात आ गई कि अभी तक तो वो जंगल के जानवरों को मारता था, अब इंसान उसे पता चल गया कि इसे खाया जा सकता है। अब उसे कोई अकेला इंसान किसी रास्ते में मिल गया तो उसे उसने आसानी से मार लिया। एक कारण ये भी हो सकता है। और जो पोट्टाना मैनीटर की बात करते हैं तो उसमें शायद कभी कोई लेपर्ड, जो ये लेपर्ड है उसने कभी किसी तीर्थयात्री को अकेले देख लिया और वो भूखा था लेपर्ड, और अपनी भूख मिटाने के लिए उसने उसे मार दिया और उसे पता चल गया अच्छा इसे भी मारा जा सकता है, इसे भी। तो बहरहाल दोस्तों, इस प्रकार पुननई मैनीटर का अंत हुआ। उम्मीद है आपको यह पार्ट पसंद आया होगा। जल्दी ही कोई और स्टोरी के साथ फिर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।